दोस्तों, अगर आप अपने YouTube चैनल पर कुछ भी Upload किए जा रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना। मैं इस वीडियो को इसलिए बनाकर बता रहा हूं क्योंकि एक एक्सीडेंट समझ लीजिए हो गया है एक चैनल के साथ। दो साल से मेहनत किए जा रहे हैं, अच्छा अच्छा कंटेंट डाल रहे हैं और सौ डॉलर कंप्लीट होने वाले थे। आज के टाइम में चैनल इनका Suspend होने वाला है। सात जनवरी को इनका चैनल Delete हो जाएगा, Suspend हो जाएगा। लेकिन मैंने सोचा कि आपको बताऊं कि इनके चैनल पर ऐसी क्या गलती इन्होंने की जो कि आपको अपने चैनल पर बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाने का निर्णय लिया, आपको अवेयर करने के लिए, आपको हर एक बातों को जानने के लिए, समझने के लिए इस चैनल पर मैं वीडियो बनाता रहता हूं, क्योंकि लीगल चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं। आपकी मेहनत बेकार ना हो जाए। आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, यूट्यूब पर बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। वीडियो ढूंढ बनाने के लिए पहले टाइम दो, उसके बाद वीडियो ढूंढो, किस टॉपिक पर बनाना है उस टॉपिक के बारे में जानकारी रखो, फिर वीडियो बनती है। लेकिन यहां पर मैं इसलिए वीडियो बनाना चाहता हूं क्योंकि आपको बताना चाहता हूं कि आप कहीं वो गलती ना करें जो गलती इन्होंने अपने चैनल पर किया हुआ है। क्या गलती है एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मेरे बहुत सारे प्यारे भाई, दोस्त, बहन जो भी वीडियो देख रहे हैं, वो सारे लोग क्या काम करते हैं, कभी-कभी गलती कर जाते हैं, दूसरे की वीडियो देखकर अपने चैनल पर व्यूज लाने के लिए टीवी सीरियल Upload कर देते हैं। अगर आप भी टीवी सीरियल Upload करते हो तो आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, ये काम करना बंद कर दो। ये काम करना इसलिए कह रहा हूं बंद कर दो क्योंकि दोस्तों इस टाइप का अगर काम आप करते हो आपके चैनल पर कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है और एक टाइम पर छह सात आठ स्ट्राइक एक साथ आएगा, एक ही वीडियो पर आएगा और आपका चैनल सात दिन के बाद Terminate हो जाएगा। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मैं आपको एक एक चीजें बताना चाहूंगा, यहां पर दिखाना चाहूंगा। आपको बता दूं कि आपके स्क्रीन पर अभी यहां पर दिख रहा है, मैंने इनका नाम हाइड कर रखा है, मैं हाइड नाम नहीं दिखाऊंगा, लेकिन आपको जो स्क्रीन पर दिख रहा है, मैंने इनसे पूछा कितने दिन से काम कर रहे हो, इन्होंने बताया दो साल से यूट्यूब पर। मैंने कहा कितने सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने लिखा मेरे सोलह सौ अस्सी सब्सक्राइबर हैं, मेरे सौ डॉलर कंप्लीट हुए थे सब्सक्राइबर। इन्होंने सारी चीजें बताई। मैंने कहा नहीं आएगा चैनल। इन्होंने कहा कल मुझे एडसेंस में मेल आया पेमेंट प्रूफ करने के लिए। आ, मैंने कहा अच्छा जी, एडसेंस से इनको मेल आया था कि अपना एडसेंस से मेल आया है पेमेंट प्रूफ करने के लिए, तो ये तो अच्छी बात है कि एडसेंस से मेल आया सौ डॉलर कंप्लीट करने के लिए। लेकिन क्या होता है कि जब चैनल पर स्ट्राइक आ जाए, कॉपीराइट आ जाए, एक साथ आ जाए, तो बहुत कम चांस होता है कि चैनल से मतलब वो प्रॉब्लम हटे या आपका एडसेंस में पैसे आए, राइट। अब दूसरा यहां पर स्क्रीनशॉट बताता हूं। इन्होंने लिखा सर कितना चार्ज लगेगा, चार स्ट्राइक एक साथ आई है, कुछ हो सकता है क्या, क्या चार्ज लगेगा? देखो मेरी पेड मेंबरशिप चलती है, आपको पता है, राइट। पेड मेंबरशिप हमारी वॉच टाइम और बहुत सारी चीजों के लिए रहती है, लेकिन अगर आपके चैनल पर कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक आए तो फिर वो उसका हम पेड मेंबरशिप में काम नहीं करते। अगर पॉसिबल होगा तो हम आपका चैनल वैसे ही वापस दिला देंगे, लेकिन बहुत कम चांस होता है कि पॉसिबल हो कि आपके चैनल पर यह प्रॉब्लम मतलब सॉल्व हो जाए, क्योंकि जब आपके चैनल पर कॉपीराइट आता है तब प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, फिर प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। और सात दिन का टाइम अगर आपको मिला है, आप अपील कर सकते हैं, अपील करने से ही आप अपने चैनल को वापस ला सकते हैं, और कोई तरीका चैनल को वापस लाने का नहीं है। आप चाहे जितनी मेहनत कर लें, वो सब मेहनत धरी की धरी रह जाएगी, बेकार हो जाएगी, वो बिल्कुल काम नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि भैया जब आपके चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ गया तो आप क्या करोगे? अभी मैंने आपको जो दिखाया, अब मैं आपको नेक्स्ट यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिखाता हूं। यहां पर आप देखो इनके चैनल पर जो स्ट्राइक आई है, किस कंपनी ने स्ट्राइक भेजा ये आप देखिए। यहां पर स्ट्राइक भेजा है air Applex software private limited. अब आप कह रहे ये तो फेक स्ट्राइक हो सकता है। मैं आपको बता दूं, ये एप्लेक्स जो कंपनी है ना, ये कंपनियां सिर्फ यही काम करती हैं कि जैसे मेरा कंटेंट है, अगर मैं इनको पैसे दूंगा और बोलूंगा आप मेरे कंटेंट का देख रेख करो, कोई यूज करता है उसे कॉपीराइट भेजो, तो ये सिर्फ और सिर्फ प्रोटेक्शन का यूज करती हैं। ये सबको कॉपीराइट स्ट्राइक ही भेजती है। कॉपीराइट स्ट्राइक भेजती है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये फेक स्ट्राइक है, ये 100% जेन्युइन स्ट्राइक है, 100% सही स्ट्राइक है और आपके भी चैनल पर आ सकता है। अब आपको क्या-क्या नहीं करना है अपने चैनल पर, मैं आपको बताऊंगा एक एक चीजें वो नहीं करना है। अगर आप करोगे गड़बड़ होगा, आपके चैनल पर कभी भी सॉल्व नहीं होगा। और यहां पर देख लो कि इनके चैनल पर आ गया है कि 8 जनवरी 2023 को your video was remove due to copyright take down request, your account schedule to terminated on 8 January 2023। 8 जनवरी 2023 को 2 साल की मेहनत बेकार हो जाएगी, चैनल Suspend हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी गलती के लिए। ये गलती इन्होंने ये किया कि इन्होंने अपने चैनल पर Upload कर दिया बिग बॉस का serial. Bigg Boss serial upload करने के लिए मात्र चंद कुछ इन्होंने Upload किया होगा, 10-5 वीडियो Upload की होगी और 100, 200, 1000, 2000 व्यूज के लिए, लेकिन 2 साल की मेहनत चली गई, चैनल वापस नहीं आएगा। कुछ भी ये कर लें नहीं आएगा, मेरा 100% मैं मानता हूं कि नहीं आएगा। अगर आपका कलर्स टीवी से कोई जान पहचान है, बातचीत है, या फिर जिसने स्ट्राइक भेजा उससे बातचीत है, तो चाहे वापस आ जाए, नहीं तो चांस बिल्कुल नहीं है कि वापस आए। आपको ये गलती कभी नहीं करनी है कि अपने चैनल पर किसी का भी कंटेंट यूज करने से आप बचिए। अगर आप किसी का भी कंटेंट यूज करने से बचेंगे तो डेफिनेटली आप ग्रो कर पाएंगे, डेफिनेटली आप वर्क कर पाएंगे, डेफिनेटली आप आगे बढ़ पाएंगे। आप अपने कंटेंट पर फोकस करिए, आप अपना काम करने पर देखिए, दूसरे की वीडियो जितना कम यूज करेंगे उतना ज्यादा बचे रहेंगे, आपके चैनल पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उम्मीद करता हूं कि आपको यह जानकारी समझ में आई होगी। कॉपीराइट स्ट्राइक आने के पहले अब आप ध्यान रखेंगे कि आपको यह गलती नहीं करनी है। अगर आप ये गलती कर रहे थे, अभी तक कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आया है, तो आप उन वीडियो को प्राइवेट कर देना। आगे से ध्यान रखना, ऐसी वीडियो बिल्कुल मत Upload करना। मिलता हूं कल एक नए और फ्रेश कंटेंट के साथ, तब तक के लिए आप अपने दोस्त, सी यू.